हेलो फ्रेंड्स, welcome back. तो आ चुके हैं आप सबके लिए एक नया वीडियो लेकर। और दोस्तों आज एक बार फिर से मैं आप सबके लिए KKR से जुड़ी बहुत सारी अपडेट्स लेकर आ चुका हूं। और आप सबको पता होगा कि आईपीएल में अभी ज़्यादा टाइम नहीं बचा हुआ है, एक महीने से थोड़ा सा ज़्यादा वक्त है जब हमें आईपीएल शुरू होते हुए देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को आपको लास्ट तक जरूर देखना है। वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब करो। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमारे इस चैनल पे चल रहा है KKR की तीन फ्री जर्सी का गिव अवे। और दोस्तों मैं आप सबको बता दूं, अगर आपको पार्टिसिपेट करना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको जो वीडियो का लिंक मिल जाएगा। पहले मैंने जो इस वीडियो पे दस हज़ार व्यूज़ का टारगेट रखा था, लेकिन दोस्तों दस हज़ार व्यूज़ अभी पॉसिबल नहीं लग रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे दो सौ लाइक्स का टारगेट अभी मैंने रखा है, जो कि आप लोगों को मतलब लग रहा है कि आप लोग जोर से कंप्लीट करा दोगे। और जैसे ही दोस्तों दो सौ लाइक्स कंप्लीट हो जाते हैं, वैसे ही मैं KKR की तीन फ्री जर्सी का गिव अवे करने वाला हूं। और दोस्तों अभी थोड़ा सा डिले जरूर से हो गया है, लेकिन दोस्तों अच्छी बात यह है कि जो जर्सी का गिव अवे होगा वो आईपीएल 2024 का होगा। पहले मैंने बोला था कि आईपीएल 2023 की जर्सी का गिव अवे होगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो नई जर्सी आएगी KKR की, उसका गिव अवे मैं करने वाला हूँ। तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, जल्दी से जाइए वहां से आप लोग लाइक कीजिए वीडियो को। और जैसे ही दो सौ लाइक होता है वैसे ही मैं गिव अवे का रिजल्ट अनाउंस कर दूंगा और आप लोगों में से तीन लोगों को फ्री में KKR की जर्सी मिलने वाली है। तो दोस्तों चलिए सबसे पहला अपडेट मैं आप सबको दे देता हूं West Indies versus Australia T twenty series से लेकर। और मैंने आप सबको बताया था कि Andre Russell और sherfane Rutherford, ये जो दोनों KKR के खिलाड़ी है वो वेस्ट इंडीज के लिए खेल रहे हैं ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट। और दोस्तों Andre Russell का परफॉर्मेंस जो कुछ खास नहीं आया था पहले मैच में, तीन विकेट जो से रसल ने लिया था, लेकिन बैटिंग से कुछ नहीं कर पाए थे। लेकिन दोस्तों उसके बाद Andre Russell ने जो दो मैचेस खेले हैं, यानी कि दूसरा टी ट्वेंटी मैच और तीसरा टी ट्वेंटी मैच, दोनों में रसल ने बैटिंग से बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस किया है। और खास करके जो कल मैच खेला गया था तीसरा टी ट्वेंटी मैच, वहां पे रसल ने इकहत्तर रन सिर्फ उनतीस बॉलों पे, यानी कि इकहत्तर रन की पारी सिर्फ उनतीस गेंदों पे, जिसमें से सात छक्के और चार चौके थे। और दोस्तों जो उन्होंने बैटिंग करी है, मतलब कि जो शॉट उन्होंने मारे हैं एडम जैम्पा को, पहले मैच में एडम जैम्पा के बॉल पे ही आउट हुए थे और कल के मैच में पांच छक्के एडम जैम्पा के अगेंस्ट ही रसल ने मारे। एक ही ओवर में अट्ठाईस रन, जिसमें से चार छक्के और एक चौका था। और दोस्तों साथ में चार चौके भी रसल ने लगाए, सात छक्के टोटल से मारे और दो सौ चौवालीस के स्ट्राइक रेट से रसल ने बैटिंग करी। और साथ में दोस्तों बात करते हैं sherfane Rutherford, जिनको हाल ही में KKR ने लिया है रसल के रिप्लेसमेंट के रूप में, उन्होंने भी दोस्तों बहुत ही शानदार पारी खेली है। सड़सठ रन की नॉट आउट पारी, वो भी सिर्फ चालीस गेंदों पे, जिसमें से पांच छक्के और पांच चौके शामिल थे। एक सौ सड़सठ के स्ट्राइक रेट से sherfane Rutherford ने भी बैटिंग करी है। और दोस्तों बात कर जाए तो एक सौ रन की पार्टनरशिप दोनों के बीच में देखने को मिली। पांच विकेट जल्दी से जो वेस्ट इंडीज के गिर गए थे, उसके बाद Andre Russell और sherfane Rutherford के बीच में पार्टनरशिप देखने को मिले। और दोस्तों एक सौ उनचालीस रन की पार्टनरशिप सिर्फ अड़सठ गेंदों पे, और जहां पे उन्यासी पे पांच विकेट हो गया था वेस्ट इंडीज का, वहां पे दो सौ अठारह रन बना दिए Rutherford और रसल ने मिलकर। और जैसा कि मैंने बताया था कि Andre Russell जिस फॉर्म में है, जिस फिटनेस में है, जिस लय में नजर आ रहे हैं, वेस्ट इंडीज के लिए भी अच्छा करते हुए नजर आए। और सेकेंड टी ट्वेंटी मैच में सैंतीस रन की पारी भी रसल ने खेली थी सिर्फ सोलह गेंदों पे, जिसमें से चार चौके और दो छक्के शामिल थे। यानी कि जो दो टी ट्वेंटी मैचेस हुए वहां पे रसल ने काफी शानदार परफॉर्मेंस किया है। और मैं आपको बार बार बता रहा हूं कि जो फिटनेस में रसल है, जो फॉर्म में है, जो छक्के मारे, यानी कि जैम्पा को जो एक्स्ट्रा कवर के ऊपर से छक्का मारा रसल ने कल के मैच में, साथ में स्पेंसर जॉनसन के बाउंसर पे जो छक्का मारा, यानी कि जो लय में नजर आ रहे हैं आईपीएल में जो बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। और आईपीएल में इस साल जो रसल का बहुत ही कमाल का साल जा सकता है। बॉलिंग में भी लगातार अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। और साथ में दोस्तों यहाँ पे Andre Russell के बैकअप के रूप में जिनको लिया गया है sherfane Rutherford, उनका भी परफॉर्मेंस कल के मैच में काफी ज्यादा शानदार था। तो दोस्तों उम्मीद करेंगे कि sherfane Rutherford को भी आईपीएल में अगर मौका मिलता है तो काफी अच्छा भी वो परफॉर्मेंस करेंगे और जो फॉर्म में नजर आ रहे हैं उम्मीद करेंगे कि उनको भी मौके मिलने चाहिए KKR के लिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट अपडेट मैं आप सबको दे देता हूँ। ये थोड़ी सी बुरी खबर है KKR फैंस के लिए, क्योंकि दोस्तों abu dhabi knight riders जो कि खेल रही थी I L T twenty, कल का मैच एलिमिनेटर खेला गया था दुबई कैपिटल और ADKR के बीच में, जहां पे दोस्तों abu dhabi knight riders बहुत बुरी तरीके से हार गई है। जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि जब Andre Russell खेल रहे थे तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस टीम का था, लेकिन जैसे ही Andre Russell ने abu dhabi knight riders को छोड़ा, वेस्ट इंडीज़ के लिए खेलने गए, उसके बाद से तीन मैचेस जो कि ADKR ने खेले, तीनों मैच में हार का सामना करना पड़ा और कल का मैच तो बहुत बुरी तरीके से हार गई। जेसन रॉय के आने के बावजूद भी टीम कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं कर पाए। लेकिन दोस्तों यहाँ पे अगर रसल होते तो फिर कुछ बात जो और हो सकती थी, क्योंकि जो फॉर्म में रसल है बॉलिंग से भी कंट्रीब्यूशन कर रहे थे और बैटिंग से भी काफी कमाल का परफॉर्मेंस कर रहे हैं। तो दोस्तों इस साल का कैंपेन तो abu dhabi knight riders का खत्म हो गया। उम्मीद करेंगे कि अगला साल जब आएगी टीम तो कुछ अच्छे प्लेयर को रिक्रूट करा जाएगा और टीम का परफॉर्मेंस अगले साल अच्छा रहेगा। और दोस्तों यहाँ पे रसल का उम्मीद करेंगे कि ऐसे ही फॉर्म में रसल बने रहेंगे और sherfane Rutherford भी ऐसे ही परफॉर्मेंस करते रहे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही था और जैसे कि मैंने आपसे बताया आप लोगों को गिव अवे में पार्टिसिपेट करना है, वीडियो को लाइक करना है, जैसे ही दो सौ लाइक कंप्लीट हो जाते हैं वैसे ही मैं गिव अवे का रिजल्ट अनाउंस कर दूंगा। बाकी आज के लिए इतना ही था, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।